अगला सवाल है कि Koi Shohar Apni Biwi Se Kitne Saal Tak Door Reh Sakta Hai? सवाल में ये पूछा जा रहा है कि Koi Shohar Apni Biwi Se Kitne Saal Tak Door Reh Sakta Hai, यानी पूछने का मतलब ये है कि अगर एक शौहर अपनी बीवी को छोड़ के कहीं और जाए, किसी और देश में कमाने के लिए या अपने ही देश में उससे अलग जाए, तो कितनी लंबी मुद्दत तक बीवी को छोड़ के अलग रह सकता है, उसके लिए कितने सालों तक बीवी को छोड़ना जायज़ होगा, ये सवाल है। तो देखिए, इस सिलसिले में किसी भी साल, महीने या कोई मुद्दत की कैद नहीं लगाई जा सकती है। ये असल में मियाँ बीवी के आपसी रज़ामंदी का मामला है। अगर एक शख्स शादीशुदा है और उसकी बीवी ये कहे कि तुम मुझसे एक महीना भी अलग नहीं हो सकते, मैं नहीं रह सकती हूँ, तो बहरहाल उसके लिए ज़रूरी होगा कि वो उसको टाइम दे या फिर उसको अलग करे, कोई दूसरी बीवी लाए, तो उसको टाइम देना पड़ेगा या उसको अलग करना पड़ेगा। तो अगर बीवी ये मुतालबा करे कि तुम्हें हमारे साथ ही रहना है, मैं अलग नहीं रह सकती हूँ, तो बहरहाल ये उसका हक़ है, मुतालबा कर सकती है। अब शौहर उसका मुतालबा पूरा करे तो ठीक है, नहीं पूरा करे, अगर उसके बस में नहीं है तो तलाक दे दे, उसका मामला अलग करे, वो कहीं और जाएगी। लेकिन बहरहाल ये दोनों की रज़ामंदी का मामला है। तो अगर बीवी राज़ी नहीं है तो वो उसको छोड़ के बाहर नहीं जा सकता। लेकिन अगर राज़ी है, यानी शौहर ने बीवी से बातचीत किया कि ये, ये मसला है, मुझे एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल या दस साल के लिए बाहर जाना पड़ेगा, मैं दस साल से पहले नहीं आ पाऊँगा, और बीवी कहती है मुझे कोई एतराज़ नहीं है, आप जाएं, दस साल बाद भी मैं आपका इंतज़ार करूँगी, तो इस मुआहदे पर वो बाहर जा सकता है, इसके लिए कोई मसला नहीं है। तो बुनियादी चीज़ ये ज़हन में रखें कि अगर मियाँ बीवी राज़ी हैं तो मुद्दत कम ज़्यादा कितनी भी हो उससे कोई मतलब नहीं है, दोनों को राज़ी होना चाहिए तो शौहर जा सकता है। अगर दोनों राज़ी नहीं है, दोनों में से कोई एक राज़ी नहीं है, तो वो नहीं जा सकता। यहाँ पर एक बात और वाज़ेह कर दूँ कि कुछ लोगों की इस सिलसिले में राय ये है कि एक शौहर अपनी बीवी से जो अलग रह सकता है ज़्यादा से ज़्यादा उसकी मुद्दत चार माह है, यानी चार माह से ज़्यादा कोई भी शौहर अपनी बीवी से अलग नहीं रह सकता। और जो लोग ये बात कहते हैं वो असल में एक रवायत से इस्तिदलाल करते हैं, जो रवायत मुसन्निफ़ अब्दुर्रज़्ज़ाक, सुनन सईद इब्न मंसूर और बहुत सारी कुतुब अहादीस में है। लेकिन ये रवायत सनदन सही नहीं है बल्कि ज़ईफ़ है। उसमें ये बात आई है कि उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक मरतबा ऐसे जायज़ा ले रहे थे रात में, तो एक घर पर पहुँचे जहाँ पे कोई औरत अपने शौहर को याद कर रही थी, कुछ अशार पढ़ रही थी। वो देखे तो वो समझ गए कि इसका शौहर इससे जुदा है, इसकी वजह से ऐसा मसला हो रहा है। तो वो अपने घर पर आए और घर पे आने के बाद उन्होंने अपनी बेटी से, बाज़ रवायतों में है कि हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा जो उनकी बेटी थी, उनसे कहा कि या बुनैयतु कम तस्बिरुल मरअतु अन ज़ौजिहा, कि ऐ बेटी, एक बीवी अपने शौहर से दूर रहकर कितनी मुद्दत तक सब्र कर सकती है। या बुनैया कम तस्बिरुल मरअतु अन ज़ौजिहा, यानी एक औरत अपने शौहर से अलग रहते हुए कितनी मुद्दत तक सब्र कर सकती है। जब ये सवाल पूछा उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने, तो उनकी बेटी ने क्या कहा? कहा या अबा यग़फिरुल्लाहु लका अमिस्लुका यसअलु मिस्ली अन हाज़ा, कि अब्बा अल्लाह आपको माफ़ करे, क्या आप मुझसे इस तरह के सवाल करेंगे? आपको मुझसे इस तरह का सवाल करना चाहिए। फ़क़ाल लहा, तो उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनके सामने कहा कि यकीनन ये सवाल करने वाली बात नहीं है, लेकिन ऐसे ऐसे मामलात हैं, मुझे जानना ज़रूरी है। तो फिर उनकी बेटी ने क्या जवाब दिया? क़ालत अरबाता अशहुरिन, कहा चार महीना, औ खमसता अशहुरिन, या पाँच महीना, औ सित्तता अशहुरिन, या छः महीना। ये वो रवायत है जिसकी बुनियाद पर कुछ लोगों ने कहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा चार महीना दूर रह सकता है, लेकिन इसमें पाँच महीने की भी बात है, छः महीने की भी बात है। कम से कम जो मुद्दत इन्होंने बताई है वो चार माह है। इस बुनियाद पर कुछ लोग कहते हैं कि एक shohar apni biwi को चार माह से ज़्यादा नहीं छोड़ सकता। तो मैंने शुरू में आपके सामने वाज़ेह कर दिया है कि ये रवायत ज़ईफ़ है, सही सनद से साबित नहीं है, इसलिए ये इस्तिदलाल के लायक नहीं है। सही बात यह है कि मियाँ बीवी का मामला आपसी रजामंदी का मामला होता है, वो जितनी मुद्दत पर भी दोनों का मामला तय हो जाए उतनी मुद्दत के लिए शौहर जा सकता है, चाहे वो मुद्दत चार महीने की हो, चाहे चार साल की हो, चाहे दस साल की हो। इस सिलसिले में कुरान हदीस में कोई पाबंदी आयद नहीं की गई है, कोई ऐसी ताकीद नहीं की गई है कि कितने दिन रहना है कितने दिन नहीं रहना है। दोनों राज़ी हैं तो मामला वाज़ेह है। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।